नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? किसी मित्र ने पूछा है कि सर LL.B. की तैयारी और सिविल जज की पढ़ाई में क्या समानताएँ हैं या LL.B. के दौरान सिविल जज की तैयारी करने के लिए क्या करना चाहिए। मैं इस विषय पर पहले कई बार बात कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी क्योंकि ये प्रश्न आया है तो मैं बहुत ब्रीफ, बहुत संक्षेप में इन बातों को आपको समझा दूँ। देखिए, जब आप LL.B. की तैयारी करते हैं तो वो लॉ ग्रेजुएशन की तैयारी है, वो कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं है। आपने देखा होगा जितने लोग LL.B. में जाते हैं उतने के उतने लॉ ग्रेजुएट होकर बाहर निकलते हैं, लगभग सभी पास हो जाते हैं। ऐसा कोई विरला होगा जो कि एग्जाम नहीं देता है या एग्जाम में नहीं बैठा या जिसको एग्जाम पास ही नहीं करना वो फेल हुआ होगा, अदरवाइज 100% लोग LL.B. पास करके निकल जाते हैं। लेकिन जब हम जुडिशरी की बात करते हैं, सिविल जज की बात करते हैं, तो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। जितनी वैकेंसी आएगी उतने ही लोग पास होंगे और फॉर्म भरने वालों की संख्या कई गुना ज्यादा होती है। तो इसकी तैयारी कुछ विशेष तौर पर होती है। जैसे LL.B. की पढ़ाई और सिविल जज की तैयारी में क्या समानता है, तो बता दूँ एक ही समानता है, वो है कुछ विषय। जैसे आपकी LL.B. की पढ़ाई में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एक टॉपिक होगा जो आपकी जुडिशरी का टॉपिक होगा, सीपीसी डेफिनेटली एक टॉपिक होगा जो आपकी जुडिशरी का टॉपिक है, इंडियन पिनल कोड और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड LL.B. के सिलेबस में होगा और आपके जुडिशियल एग्जामिनेशन का भी टॉपिक होगा। फिर ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, कॉन्ट्रैक्ट और एविडेंस, ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो कि LL.B. की पढ़ाई में भी होते हैं और साथ ही आपके जुडिशरी की पढ़ाई में भी होते हैं। कुछ जुडिशियल सर्विसेज में हिंदू लॉ और मुस्लिम लॉ भी सिलेबस का पार्ट हैं जो LL.B. की पढ़ाई का पार्ट होते हैं। तो कुछ विषय मैं ये बताना चाह रहा हूं कि LL.B. की पढ़ाई और सिविल जज की पढ़ाई में दोनों में कॉमन होंगे, लेकिन डिफरेंस होगा। पहली बात तो यह है कि जब आप सिविल जज की पढ़ाई करते हैं तो अलग-अलग जगह, अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग तरह हैं एग्जाम के। कुछ जगह 5 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होते हैं, एक क्वेश्चन 20 नंबर का होता है और आप जितना ज्यादा लिखेंगे उतना ज्यादा आपको मार्क्स मिलते हैं। कितनी सप्लीमेंट्री शीट्स आपने भरी हैं उस पर आपके मार्क्स डिपेंड करते हैं। जबकि सिविल जज के एग्जाम में ऐसा नहीं होगा। सिविल जज का एग्जाम 3 फेज में होगा, जिसमें एक है प्रारंभिक परीक्षा यानी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। ये चेक करता है कि आपकी मेमोरी कितनी अच्छी है, कितना आपका याददाश्त अच्छा है। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, 4 ऑप्शन होंगे और आपको उसको टिक मार्क करना है, सिर्फ एक ही चीज के बेस पर कि आपकी मेमोरी कितनी अच्छी है। कुछ एनालिटिकल प्रश्न होंगे जो इस बात पर डिपेंड करेंगे कि आपका एनालिटिकल पावर यानी समझने विश्लेषण करने की क्षमता कितनी अच्छी है। दूसरा पेपर अलग स्टेज पे जाएगा जो ये चेक करेगा आपकी लेखन शैली कितनी है और आप चीजों को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। पढ़ तो आपने प्री के समय लिया ही था, लेकिन अब ये चेक किया जाएगा कि आपकी लेखन शैली, राइटिंग स्किल्स कैसा है और आप आंसर को कैसे प्रेजेंट करते हैं। टू द पॉइंट आंसर लिखना, जजमेंट्स कोट करना और साथ ही लॉ के सेक्शंस को लिखना, कुछ चीजें ऐसी हैं चार्ट रिप्रेजेंटेशन करना जो आपके आंसर को बेहतर बनाती हैं।
फिर तीसरा फ़ेज़ होगा जो आपकी पर्सनालिटी को चेक करेगा कि आप कैसा व्यक्तित्व रखते हैं, आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आपकी सोच कैसी है, आपकी डिसीज़न मेकिंग पावर कैसी है। कई चीज़ों को आपके इंटरव्यू में चेक किया जाएगा। तो जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है या सिविल जज का एग्ज़ाम है, वो आपको मनसा वाचा कर्मणा पूरी तरह से आपके व्यक्तित्व का परीक्षण करता है कि आप जज बनने के लिए फिट हैं या नहीं हैं। तो दोनों पढ़ाई में जो कुछ समानता है वो सिर्फ़ यही है कि आपके कुछ विषय समान हैं। इसके अलावा पढ़ाई का पैटर्न बिल्कुल अलग होगा। अगर आपने LL.B कर रहे हैं आप आप किसी भी सेमेस्टर में हैं और आप जज बनना चाहते हैं तो यकीन माने यही समय है आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करना शुरू कर दें, जुडिशियल एग्ज़ाम की। इसके लिए सबसे पहले आपको करना यह है कि अपनी रीडिंग हैबिट और रीडिंग कैपेसिटी को बढ़ाना है। आपको जो भी सिलेबस में है LL.B के, उन सिलेबस के बेयर एक्ट्स आप परचेस करें। बेयर एक्ट्स क्या होते हैं मैं कई बार बता चुका हूँ, ये लेजिस्लेचर यानी विधायिका द्वारा पारित कानून होते हैं। इसमें कमेंट्री नहीं होती, सेक्शन का एक्सप्लेनेशन नहीं होता, सिर्फ़ सेक्शंस होते हैं लॉ के जैसा कि पार्लियामेंट ने पास किया है। तो आपके पास पहले तो वो होना चाहिए बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश दोनों में। दूसरा, आप उसके साथ कोई टेक्स्ट बुक पढ़ें। टेक्स्ट बुक क्या होते हैं? टेक्स्ट बुक जो है उस पर्टिकुलर सेक्शन को, पर्टिकुलर लॉ को एक्सप्लेन करते हैं। उसमें सर्टेन केसेस के रेफरेंस होंगे, कुछ एग्जाम्पल्स होंगे, एसेंशियल एलिमेंट्स होंगे। तो आप बेयर एक्ट के साथ में कोई एक टेक्स्ट बुक पढ़ें। कौन से टेक्स्ट बुक काम के हैं? मैंने लगातार लेक्चर अपलोड किए हैं आईपीसी एविडेंस के, आ, कुछ और टॉपिक के मैं लेक्चर्स अपलोड करता रहूँगा जहां आपको बताता रहूँगा कौन सी किताबें काम की हैं जो आपको पढ़ना चाहिए। एटलीस्ट वन बुक, ऐसा ना करें कि आप चार पांच किताबें एक साथ खरीद करके किताबें इकट्ठा करते रहें, ऐसा नहीं करें क्योंकि उससे आप कंफ्यूज ही होंगे। जितना ज्यादा मटेरियल होगा उतना ज्यादा आप कंफ्यूज होंगे। तो एक बेयर एक्ट और एक टेक्स्ट बुक आपको पढ़ना चाहिए, इतना जरूरी है जब आप अपने LL.B के समय पढ़ रहे हैं। ऐसा मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सीरीज, कुंजी, गाइड ऐसी कुछ चीजें पढ़ के 10-12 क्वेश्चन पढ़ के LL.B पूरा कर लेते हैं। आपको ऐसा नहीं करना अगर आप सिविल जज बनना चाहते हैं तो। ध्यान रखिए, आप एग्जाम के टाइम पर महीने भर पहले सीरीज खरीद लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे उसमें। आप महीने भर पहले, 10 दिन पहले जो तैयारी करते हैं उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ के जाएं, दैट इज आल्सो ओके. लेकिन साल भर आप क्या कर रहे हैं? साल भर आप बेयर एक्ट्स और टेक्स्ट बुक को पढ़ें, इतना ध्यान रखें। खासकर उन विषय के तो पढ़े ही पढ़ें जो आपके एग्जाम के सिलेबस में है। तो आपने LL.B का कोर्स स्टार्ट कर दिया है, लॉ ग्रेजुएशन आप कर रहे हैं, आप जिस भी सेमेस्टर में हैं, तो पहले आप डिसाइड कर लें आप कौन सी जुडिशरी में जाना चाहते हैं, कौन से स्टेट में, कौन सी का मतलब एमपी, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटका, आप जिस भी स्टेट में जाना चाहते हैं, आसाम में जाना चाहते हैं जिसकी वैकेंसी अभी आई हुई है, तो उसका सिलेबस ले लें और जो कॉमन सब्जेक्ट हैं आपके जुडिशरी में और LL.B में उनको टिक मार्क कर लें।
इनके तो आपको बेयर एक्ट खरीदने ही खरीदने हैं और इनके टेक्स्ट बुक पढ़ने ही पढ़ने हैं, भले ही आप बाकी सारे विषय को गाइड के माध्यम से या 2020 क्वेश्चन या सीरीज के माध्यम से पढ़ लें तो चलेगा। तो मुझे उम्मीद है मैं इस छोटे से लेक्चर में ये समझाने में कामयाब हुआ हूं कि LL.B. और जुडिशरी के एग्जामिनेशन में क्या समानताएं हैं और क्या चीजें कॉमन हैं और आपको LL.B. के दौरान ही कैसे जुडिशरी की तैयारी करनी चाहिए। अगर आपको ये छोटा सा लेक्चर, ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो तो जरूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। साथ ही कुछ और आप जानना पूछना चाहते हैं तो जरूर कमेंट बॉक्स में हमसे जुड़िए। मोस्ट इंपॉर्टेंटली देखते रहिए आपका अपना favourite channel Vidhik Shiksha. Have a nice time.